Hi friends, welcome to my channel. आज हम बात करते हैं radiator cap की। Radiator cap को हम टेक्निकली pressure Cap भी कहते हैं। ये i20 गाड़ी है। i20 गाड़ी की जो pressure Cap है, radiator cap, वो 1.1 बार मतलब 14 पीएसआई से थोड़ा ज़्यादा प्रेशर सस्टेन कर लेती है। सभी गाड़ी में ये डिफरेंट प्रेशर होता है सस्टेन करने का जो कैप का होता है। अब बात आती है कि हमारा जो radiator है उसमें प्रेशर आता कहाँ से है। जब हमारा coolant engine को ठंडा करने के लिए engine में जाता है और जब coolant का टेम्परेचर engine में 80 से 90 डिग्री हो जाता है तो हमारा coolant गर्म होकर वापस radiator में आता है। तो गर्म coolant के साथ स्टीम भी आती है और स्टीम जो होती है वो गैस होती है, उसमें प्रेशर होता है, तो हमारा जो radiator के अंदर है प्रेशर बिल्डअप हो जाता है। तो जो जब प्रेशर बिल्डअप होता है तो हमारी जो radiator cap है वो ऑपरेट होती है। एक्सेस प्रेशर मतलब जब 14 पीएसआई के आसपास प्रेशर हो जाएगा तो हमारी radiator cap ऑपरेट होगी और जो एक्सेस प्रेशर है उसको जो हमारा radiator का रिजर्वोयर है उसमें ट्रांसफ़र कर देगी। अब बात करते हैं radiator cap काम कैसे करती है। जो radiator cap है उसके अंदर दो सील होती है, एक नीचे एक ऊपर, और बीच में एक स्प्रिंग होता है। स्प्रिंग को हम रिटेनर भी कहते हैं। जब हमारा radiator के अंदर प्रेशर 14 पीएसआई के आसपास होता है तो जो स्टीम का प्रेशर है वो नीचे की सील को पुश करता है, जिससे कि हमारा स्प्रिंग है वो स्प्रिंग दबता है और जो एक्सेस प्रेशर है, एक्सेस स्टीम है, उसके लिए हमारा एक पैसेज को क्लियर करता है। जो हमारा आप radiator के जो कैप के आसपास देख रहे हो, जो ये पाइप है हमारा डायरेक्ट radiator के रिजर्वर में गया हुआ है और वहाँ पर हमारा जो एक्सेस प्रेशर है, एक्सेस स्टीम रिजर्वर में कलेक्ट हो जाती है। अब बात करते हैं radiator cap या pressure Cap में क्या प्रॉब्लम आती है। Radiator cap में प्रॉब्लम आती है कि अगर हमारी जो दो सील दी हुई है या स्प्रिंग है ये डैमेज हो जाएगा या ख़राब हो जाएगा तो हमारा जो स्टीम है वो लीक होना स्टार्ट हो जाएगा और हमारा जो radiator का coolant है वो रेगुलरली कम होता रहेगा। हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी सील डैमेज हो गई है? अगर radiator cap के हमें चारों तरफ वाइट स्पॉट मिलेंगे तो इसका मतलब है कि radiator cap की जो सील है वो डैमेज हो गई है। हमें एक चीज़ भी ध्यान देनी है कि जब भी हम radiator cap को ओपन करें हमें ध्यान में रखना है कि हमारा engine गर्म ना हो और हमारा engine रनिंग कंडीशन में ना हो या जस्ट हम ड्राइव करके ना आए हो। अगर हम ऐसा करेंगे तो जो स्टीम का जो प्रेशर है जो अंदर तीस थ्री से लेकर फोर्टीन पी एस आई तक होता है वो हमारे चेहरे पर आएगा और हमारा चेहरा भी जल सकता है। इसलिए हमें हमेशा इस चीज़ का प्रिकॉशन लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।